Hello foodies, welcome back to the channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? तो आज की मेरी पहली टिप है ड्राइंग शीट को लेकर। ऑफलाइन या ऑनलाइन ड्राइंग शीट बहुत महँगी मिलती है, करीबन 500 जितने। तो इतना पैसा क्यों वेस्ट करें? इस तरह की ड्राइंग शीट हमारे सबके घर में रहती है। जब बच्चे छोटे हैं तब हम इस तरह की ड्राइंग शीट का यूज़ करते हैं, पर जब बड़े हो जाते हैं तब इसका कोई ज़रूरत नहीं रहता है। तो आज हम इसका बहुत ही बढ़िया यूज़ करने वाले हैं। ये ड्राइंग शीट ऐसी रहती है जो क्विक एंड ईजी तरीके से सूख भी जाती है। तो जब भी हम बर्तन धोते हैं ना तो प्लेटफॉर्म पे पूरा पानी पानी हो जाता है। तो इस ड्राइंग शीट को आप बर्तन धोने के स्टैंड के नीचे कुछ इस तरीके से रख दें, फिर आप बर्तन धोते जाइए। तो इससे क्या होगा कि आपका प्लेटफॉर्म पूरा गीला नहीं होगा, साथ ही साथ ये ड्राइंग शीट का भी बहुत ही बढ़िया अच्छे से यूज़ हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जो भी पानी गिर रहा है ना वो ड्राइंग शीट पे गिर रहा है। और ये ड्राइंग शीट ऐसी रहती है ना जो जल्दी सूख जाती है, यानी सुखाने की भी झंझट नहीं और पानी गिरने की भी झंझट नहीं। तो आप देख सकते हैं सारा पानी हमारे ड्राइंग शीट के ऊपर गिरा हुआ है और प्लेटफॉर्म हमारा एकदम सूखा है। तो अब जो घर में पुरानी ड्राइंग शीट पड़ी है ना वो फटाफट से निकाल दीजिए और इसको अच्छी तरीके से यूज़ में ले लीजिए। आज की मेरी दूसरी टिप दाल को लेकर है। दाल को हम कैसे स्वादिष्ट और बढ़िया बना सकते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पर मैंने तूर दाल को धो लिया है, आवश्यकता के अनुसार पानी डाल दिया है, फिर इसमें मैंने मिला दिया है थोड़ा सा नमक। इससे क्या होगा, दाल हमारी जल्दी पक जाएगी। डालेंगे हाफ टी स्पून जितना हल्दी पाउडर। मैं क्या करती हूँ, दाल को खट्टा बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा इमली डालती हूँ, इससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। और डालूंगी थोड़ा सा गुड़, और मैं टमाटर को है ना उबालने में ही डाल देती हूँ। इससे क्या होगा कि टमाटर की एकदम अच्छी तरीके से गल जाएंगे और वो मुंह में भी नहीं आएंगे और हमें निकाल के फेंकना भी नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ ऐसा करने से इसका टेस्ट और भी बढ़िया आता है। ये दाल एकदम चटपटी तीखी बनती है। और इसी टाइम पे मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर दूंगी हींग, ताकि जो इसकी खुशबू आती है ना वो बहुत ही बढ़िया आती है। अब उबलते वक्त दाल का पानी बाहर नहीं निकले, इसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल दूंगी, करीबन एक टीस्पून के करीबन। आप लीड कवर करके इसके चार से पाँच विसल लगा लेंगे। अगर हम इस तरीके से दाल बनाते हैं ना तो ये दाल बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो इस दाल की पूरी रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो आज की मेरी तीसरी टिप है गैस को लेकर। बहुत बार हमारे घरों में बहुत सारा खाना बनता है, साथ ही साथ गैस तो गंदा होना ही था। तो आज मेरा दूध भी उबल गया हड़बड़ी में और चाय भी उबल गई। तो फिर आप देख सकते हैं गैस की कुछ इस तरीके की हालत हो चुकी है। तो चलिए अब बिना घिसे बिना मेहनत के हम इसे कैसे साफ़ करते हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है स्पार्कल, ये कुछ लाइजॉल के तरह आता है, आप यहाँ पे लाइजॉल भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, पहले पूरा जो फूड पार्टिकल्स है ना उसे हम साफ़ कर लेंगे एक सूखे कपड़े की मदद से।
ताकि आसान रहे हमें साफ़ करने में। जो कांच के स्टव आते हैं ना, उसे पानी से साफ़ नहीं किया जाता, क्योंकि जो नीचे प्लास्टिक रहती है ना, उसमें जल्दी जंक लग जाता है और गर्माहट की वजह से वो जल्दी बर्न भी हो जाता है। इस वजह से आपका गैस स्टोव ख़राब जल्दी हो जाता है। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब मैंने यहाँ पे एक ढक्कन में ले लिया है लिक्विड और साथ ही साथ एक पुराना ब्रश ले लिया है। अब जो लिक्विड हमने लिया है ना, उसको सारे स्टैंड के ऊपर कुछ इस तरीके से रगड़ देंगे, लगा देंगे। ध्यान रखिएगा कि जो ब्रश है ना, वो तेज़ नहीं होना चाहिए, नया वाला नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे मैं पुराना जूना यूज़ कर रही हूँ, स्कॉच ब्राइट का। ध्यान रखिएगा, नया वाला यूज़ मत कीजिएगा। और हल्के हाथों से मैं इसको सिर्फ इसके ऊपर लगा दे रही हूँ, ताकि जहाँ पे स्टेन पड़े ना, वो अच्छे से नरम पड़ जाए और आसानी से निकल जाए। तो बटन्स के ऊपर भी मैं लगा लूँगी, क्योंकि वहाँ पे भी चिकनाई रहती है। अब इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही हम छोड़ देंगे। तो 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं सूख चुका है पूरा। अब ब्रश की सहायता से पानी में डिप कर कर के कुछ इस तरीके से हम साफ़ कर देंगे। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे हमें पानी से धोना नहीं है, सिर्फ हम इस तरीके से इसको साफ़ कर देंगे। फिर गीले कपड़े की मदद से हम इसे पोंछ लेंगे। तो आप देख सकते हैं आसानी से स्टेन हमारे निकल रहे हैं, मुझे यहाँ पे मेहनत भी नहीं करनी पड़ रही है। तो ब्रश की सहायता से मैंने इसे अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया है। अब मैंने ले लिया है एक गीला नैपकिन माइक्रोफाइबर वाला। इससे क्या होगा, स्क्रैचेस नहीं पड़ेंगे। अब जहाँ से हमने सफाई की है ना, उसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं रिज़ल्ट आपके सामने है। बिना घिसे बिना मेहनत के हमारे सारे दाग कैसे आसानी से निकल चुके हैं। और फिर एक सूखे नैपकिन की मदद से हम इसे पोंछ लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी गंदगी हमारे नैपकिन में आ चुकी है। रिजल्ट आपके सामने है गाइस। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो चलिए अब इसे साफ़ कर लेते हैं एक सूखे कपड़े की मदद से। तो आप देख सकते हैं रिज़ल्ट आपके सामने है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये आज की टिप? तो अभी दिवाली आ रही है ना, तो इसी टिप के साथ आप अपने किचन की टाइल्स भी चमका सकते हैं। आज की मेरी चौथी टिप चटनी को लेकर है। चटनी का कलर और स्वाद आप कैसे बढ़ा सकते हैं उसके बारे में। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। ट्रस्ट मी गाइस, ये स्वाद में भी बहुत ही डिलीशियस बनती है, जिसे आप हर चाट के साथ सर्व कर सकते हैं। साथ ही साथ ये सैंडविच के साथ भी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए इसे बनाना देख लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक बाउल में आपको ले लेने हैं थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े और साथ में डाल देना है थोड़ा सा पानी। अब इसमें सारे हम वेजेस डालेंगे, यानी जो चटनी में हम यूज़ करते हैं वो। तो यहाँ पर लहसुन की कली डाल दी, चार से पाँच, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, बीस से पच्चीस पुदीना के पत्ते और एक बंच जितना कोरिएंडर लीव्स। अब इसको अच्छे तरीके से पानी में डिप कर देंगे। इससे क्या होगा, ये सारा बर्फ़ वाला पानी है ना, वो वेजेस के ऊपर अच्छी तरीके से कोट हो जाएगा और ये एकदम से फ्रेश और कड़क हो जाएँगी। तो इससे क्या होगा, जब हम इसको पीसेंगे ना तो ये काले नहीं पड़ेंगे। अब इसको हम छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत पानी वेजेस ने सोक कर लिया होगा। इससे क्या होगा, जब हम इसे पीसेंगे ना तो वो काली नहीं पड़ेगी हमारी चटनी। तो इस पानी में सिर्फ आपको वेजेस ही जो आप यूज़ करने वाले ना चटनी में वही डालने हैं। तो मैं इसके साथ बर्फ़ के टुकड़े भी डाल दूँगी ताकि हमें पीसते वक्त कोई भी पानी की ज़रूरत ना पड़े। अब इसमें डालेंगे बाकी के मसाले। तो स्वाद अनुसार नमक जाएगा, एक नींबू का रस डालेंगे, थोड़ा सा कोई भी नमकीन डालेंगे तो मेरे यहाँ पे पपड़ी पड़ी थी तो वो मैंने डाल दी है। आप चाहें तो सेव का भी यूज़ कर सकते हैं। हमें यहाँ पे पानी का अब यूज़ नहीं करना है। तो अब इसको मिक्सी में पीस लेंगे और आप देख सकते हैं हमारी चटनी बिल्कुल भी काली नहीं पड़ी है। और ये चटनी को आप खाने में भी यूज़ करेंगे ना तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, आप सब्ज़ी को भी भूल जाएंगे। तो आज की मेरी पांचवी और लास्ट टिप है कढ़ी को लेकर। तो कढ़ी में आप छाछ और बेसन का सही नाप कैसे पता चलेंगे चलेगा वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने तीन कप जितनी 250 ml की मेजरिंग कप की मदद से मैंने तीन कप जितनी छाछ ले ली है। अब एक कटोरी में मैंने तीन टेबलस्पून जितना बेसन डाला है। बेसन को मैंने छान लिया था। तो अब मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें छाछ डालूंगी। इससे क्या होगा कि ये जो छाछ है ना उसमें गांठें नहीं पड़ेंगे, लम्स नहीं पड़ेंगे। तो जब हम कढ़ी बनाएंगे ना तो उसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। तो आपको इस तरीके के कुछ पेस्ट बना लेनी है। अब आपको इसमें डाल देना है। तो आप अगर एक कप जितना छाछ ले रहे हैं ना तो उसके अंदर आपको एक टेबल स्पून जितना बेसन डालना है। यह परफेक्ट रेशियो है कढ़ी बनाने का। इससे आपकी कढ़ी ना तो बहुत पतली बनेगी ना तो बहुत गाढ़ी बनेगी। तो अब आपको बिल्कुल डर नहीं लगेगा कि कितना बेसन डालना है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी आपको मिलेगी इतने बेसन और छाछ में। तो अब अगली बार इस रेशियो के साथ ज़रूर से कढ़ी बनाइएगा, आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। तो दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा आज का वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया ना तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ ही साथ पास में दिए गए बेल बटन को ज़रूर से क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मैं जल्दी मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।